Hello everyone, welcome to my channel Wangxian cute love story. तो फ्रेंड्स चलिए अब हम अपनी स्टोरी age gap लव का नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। और जो कोई मेरे चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। तो चलिए स्टोरी को शुरू करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि वांगजी साउथ कोरिया से वापस आता है। वापस आने के बाद वांगजी को जब ये पता चलता है कि विंग अपने मॉम डैड के पास चला गया है तो वांगजी को बहुत अजीब लगता है, वो उसे बहुत बुरा लगता है। वो जल्दी से अपने रूम में जाता है। जैसे ही वांगजी अपने रूम में जाता है तो वह हर जगह बस विंग को फील करने लगता है। उसे अपने हाथ में एक अलग ही पेन हो रहा था। उसे उस रूम में बस विंग की यादें आ रही थी। उसे रूम में वह अकेलता हुआ विंग, उसके चेहरे की स्माइल और जो वांगजी को टीस करता था, उसे बस वही सब कुछ याद आ रहा था। वो वांग विंग को पूरी तरीके से उस रूम में फील कर रहा था। वांग विंग के जाने के बाद वांगजी को जैसे वो रूम अच्छा ही नहीं लग रहा था। वांगजी बेड पे बैठ जाता है और विंग को याद करने लगता है। अब हम विंग को देखते हैं। विंग जो कुछ दिनों से अच्छे से खाना नहीं खा रहा था, वांगजी को बहुत मिस कर रहा था और नाइट में अकेला बहुत रोता भी था। इसलिए विंग जो इतना खुश रहता था आजकल बिल्कुल चुप हो गया था। इस वजह से विंग की भी तबीयत थोड़ी थोड़ी ख़राब होने लगती है। इस वजह से एक दिन सडनली विंग को बहुत तेज़ फीवर हो जाता है क्योंकि वो बहुत कमज़ोर हो चुका था। जैसे ही मैडम you wing को डिनर के लिए बुलाने आती हैं तो कई बार डोर नॉक करती हैं, लेकिन विंग फीवर में था इसलिए कोई जवाब नहीं देता, जिसे देखकर मैडम यू बहुत डर जाती हैं और वो फेमियान के पास जाती हैं। वो फेमियान से कहती हैं, फेमियान देखो ना, विंग डोर ओपन नहीं कर रहा। फेमियान कहते हैं क्या? यू कहती हैं हाँ प्लीज़ जल्दी चलो। फेमियान भी जल्दी विंग के रूम के पास जाते हैं और वो डोर नॉक करने लगते हैं। थोड़ी देर में विंग को जब डोर की नॉक की आवाज़ सुनाई देती है, वो बहुत मुश्किल से अपने बेड से उठता है और डोर ओपन करता है। जैसे ही वो डोर ओपन करता है तो मैडम you wing को देखती हैं। विंग का चेहरा पूरी तरीके से रेड हो चुका था, उसकी आंखें बिल्कुल रेड हो चुकी थीं। फेमियान कहते हैं बेटा तो तुम्हें क्या हुआ है विंग? विंग गिरने ही वाला था, तभी फेमियान उसे अच्छे से पकड़ लेते हैं और मैडम यू दौड़ के अपने बच्चे को दे, देखने लगती हैं। लेकिन तभी जैसे ही मैडम you wing को टच करती हैं तो वो तो शॉक्ड हो जाती हैं। वो कहती हैं फेमियान विंग को क्या हुआ है, विंग इतना इतना गर्म क्यों है? फेमियान कहते हैं पहले हमें इसे बेड पे लिटाना होगा। वो अच्छे से विंग को बेड पे लिटाते हैं और विंग की तरफ देखते हैं। विंग तो पूरी तरीके से बेहोश हो चुका था। मैडम यू तो इतनी पैनिक हो जाती हैं। वो फेमियान से कहती हैं फेमियान प्लीज़ जल्दी करो, डॉक्टर को कॉल करो, देखो विंग को क्या हो गया है। विंग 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 बेटा आगे खोलो, देखो देखो मॉम क्या कह रही है, प्लीज़ विंग। लेकिन विंग तो बेहोश हो चुका था। विंग को देखकर मैडम यू की हालत बहुत ख़राब हो जाती है।
और वो अपने मन में कहती हैं, मिस्टर लेन बांग जी, तुम्हारी वजह से अगर मेरे बच्चे को कुछ हुआ ना तो सच में मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, तुम बहुत रिग्रेट करोगे। मैंने शायद अपनी लाइफ की बहुत बड़ी गलती की तुमसे मेरे बच्चे की शादी करा के। मुझे अपने बेटे की बात सुननी चाहिए थी। अगर मेरे बच्चे को कुछ भी हुआ ना तो वांग जी मैं तुम्हें क्या, उस लैन कुरन और सिचेन किसी को भी नहीं छोड़ूंगी, समझे तुम। वो अपने मन में वांग जी को बहुत बुरा भला कह रही थी। इधर विंग की तबीयत तो और ज़्यादा खराब होती जा रही थी, जिसे देख के जैन जियांग फेमियान और मैडम यू और ज़्यादा पैनिक होने लगते हैं। उधर मैडम यू चिल्लाते हुए कहती हैं, फेमियान क्या तुमने डॉक्टर को नहीं बुलाया? फेमियान कहती हैं, यू शांत हो जाओ, मैंने डॉक्टर को बुलाया है, वो आ रहा होगा। तभी थोड़ी देर में डॉक्टर वहाँ पहुँचता है। डॉक्टर को देख के मैडम यू चिल्ला के कहती हैं, प्लीज़ डॉक्टर जल्दी से मेरे बच्चे को चेक करो, उसे क्या हुआ है। डॉक्टर जांग फेमियान और यू दोनों को रूम से बाहर कर देते हैं और विंग को चेक करने लगते हैं। विंग की हालत तो बहुत ख़राब हो गई थी। तभी वो कहते हैं, वो बाहर निकलते हैं और मैडम यू चिल्ला के पूछती हैं, क्या हुआ है मेरे बच्चे को? तभी वो कहते हैं, शायद लगता है विंग किसी बात की बहुत स्ट्रेस ले रहा है, आ, मुझे लगता है आपको उसे थोड़ा ध्यान रखना होगा, उसे बहुत तेज़ फीवर हो गया है, देखते हैं थोड़ी देर में शायद उसे होश आ जाएगा, मैंने उसे मेडिसिन दी है, ठीक है, ऐसा कहती हैं। तभी मैडम ही कहती हैं, डॉक्टर प्लीज़ आप यहीं रुकिए जब तक विंग को होश नहीं आता। डॉक्टर हम्म कहते हैं और वो तीनों लिविंग एरिया में बैठ जाते हैं। विंग तो उधर पूरी तरीके से बेहोश हो चुका था। अब हम वांग जी को देखते हैं। वांग जी अपने रूम में सोफे चुपचाप बैठा हुआ था। तभी सिचेन वांग जी के पास आते हैं और वो डोर को नॉक करते हैं। वांग जी जैसे ही अपने ब्रदर को देखता है वो कहता है, ब्रदर आप यहाँ आइए ना। उसके ब्रदर अंदर जाते हैं और वांग जी से कहते हैं, वांग जी तुम्हें नहीं पता है, तुमने अपनी लाइफ की बहुत बड़ी गलती की है, पता है तुम्हें? वांग जी कहता है, क्या क्या कहा ब्रदर आपने? तभी सिचेन कहते हैं, हाँ तुम्हें कुछ भी नहीं पता है, तुम जानते हो तुम्हारी वजह से विंग कितना सैड था, वो कितना रोया, पता है एक हंसने खाने हंसने और खेलने वाले बच्चे को तुमने बिल्कुल साइलेंट कर दिया। वांग जी कहते हैं, ब्रदर आप क्या कह रहे हैं? सिचेन कहते हैं, हाँ तुम नहीं जानते, जानते हो तुम्हें उसने तुम्हें कितना मिस किया, तुम्हें कितना कॉल्स किए, पता है जब उसे ये पता चला कि तुम साउथ कोरिया चले गए हो, उस दिन से तो उसने खाना खाना भी छोड़ दिया था। वो, वो यहाँ ऐसे रह रहा था जैसे यहाँ उसका कोई नहीं है। हम लोगों ने बहुत कोशिश की उसे संभालने की, लेकिन शायद हम नहीं संभाल पाए, क्योंकि वो सिर्फ तुमसे, वो तुमसे जुड़ा हुआ है। वांग जी तुमने बहुत बड़ी गलती की, अगर कुछ था तो तुम्हें विंग से बात करनी चाहिए थी, लेकिन तुम, तुमने बहुत बड़ी गलती की है। वांग जी अपने ब्रदर की बात सुनता है तो उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। उसके ब्रदर कहते हैं, मुझे लगता है वांग जी तुम्हें कल विंग को के पास जाना चाहिए, उसे बात करनी चाहिए और उसे वापस लाना चाहिए।
वांग जी अपने ब्रदर की तरफ देखता है और कहता है, ठीक है ब्रदर, मैं कल विंग के पास जाऊंगा। सिचैन एक स्माइल करते हैं और वांग जी से कहते हैं, मुझे पता था कि तुम कोई भी डिसीजन ऐसा गलत नहीं लोगे, मैं जानता हूँ तुम्हें वांग जी। और वांग जी विंग से बात करो अच्छे से, सच जानने की कोशिश करो, हो सकता है जो कुछ तुमने सुना हो वो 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 ना हो जो तुमने सुना हो। विंग वांग जी अब ये सोचने लगता है। सिचैन उठते हैं और वहां से चले जाते हैं। अब हम विंग को देखते हैं। विंग जो पूरी तरह बेहोशी में बस वांग जी का नाम लिए जा रहा था। मैडम यू, फेमियान और डॉक्टर उस रूम में थे। पूरी नाइट हो चुकी थी, लेकिन नींद में भी विंग के मुंह से बस वांग जी, लैन वांग जी, मिस्टर लैन, यही नाम आ रहा था। उसका फीवर तो बिल्कुल नहीं उतरा था, जिस वजह से मैडम यू को और गुस्सा आने लगता है। वो फेमियान की तरफ गुस्से में देखती हैं। फेमियान तो अपनी नज़रें नीचे झुका लेते हैं, क्योंकि वो जानते थे कि जो कुछ हुआ वो उनकी ज़बरदस्ती की वजह से हुआ था। मैडम यू कहती हैं, फेमियान मैं कहीं जा रही हूँ, मैं थोड़ी देर में आती हूँ। फेमियान कहते हैं यू, पर मैडम यू कहाँ सुनने वाली थी। तभी डॉक्टर कहता है मैडम यू से, मुझे लगता है ये जिस पर्सन का नाम ले रहे हैं आपको बुला लेना चाहिए, क्योंकि ये जब तक ठीक नहीं होंगे जब तक वो पर्सन यहाँ नहीं आएगा। मैडम यू को तो पता नहीं था वांग जी वापस आया है कि नहीं, इसलिए वो गुस्से में उठती हैं और फेमियान से कहती हैं, फेमियान मैं लैंड मेंशन जा रही हूँ, वैसे भी सुबह हो चुकी है, मुझे लैंड कुरैन से बात करनी है। फेमियान कहते हैं यू तुम क्या कर रही हो? लेकिन मैडम यू इतना गुस्से में थी, वो सीधा विंग के रूम से निकलती हैं और मेंशन से बाहर चली जाती हैं। फेमियान भी यू के पीछे भागते हैं और जल्दी मेंशन से बाहर आते हैं। दोनों कार में बैठते हैं और लैंड मेंशन के लिए निकल जाते हैं। उधर हम लैंड मेंशन में देखते हैं सभी लोग सुबह ब्रेकफास्ट कर रहे थे। सिचेन वांग जी से कहते हैं, वांग जी क्या तुम विंग के पास जा रहे हो? वांग जी अपने ब्रदर और अंकल की तरफ देखता है। तभी वेंचिंग तो वांग जी की तरफ बात भी नहीं कर रही थी। तभी अंकल कहते हैं, तुम विंग के पास जाओगे और विंग को वापस मेंशन लेके आओगे, समझे तुम? वांग जी हम कहता है। वो तीनों ब्रेकफास्ट फिनिश करके जैसे ही लिविंग एरिया में जाने वाले थे, वो देखते हैं मैडम यू दौड़ते हुए आती हैं। वो लैंड मेंशन के डोर से ही चिल्लाती हैं, लैंड कुरन। जैसे ही लैंड कुरन मैडम यू की आवाज़ सुनता है तो वो तो पूरे शॉक्ड हो जाते हैं और बस उधर देखने लगते हैं। वेंचिंग भी किचन से बाहर आ जाती है। सिचेन, वांगजी, वेंचिंग, लैंड कुरन चारों बस ऐसे ही मैडम यू और जियांग फेमियान को देख रहे थे। मैडम यू को जैसे ही वांगजी दिखता है ना, वो वांगजी के पास जाती हैं और उसे खींच के एक थप्पड़ लगा देती हैं। वो वांगजी से कहती हैं, वांगजी तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई?
वांग जी को तो कुछ समझ नहीं आया था। जैसे ही मैडम यू का थप्पड़ वांग जी को पड़ा पड़ा था, सभी लोग शॉकिंगली मैडम यू को और वांग जी को देख रहे थे। सबकी आंखें बड़ी बड़ी हो गई थी। तभी मैडम यू चिल्ला के कहती हैं, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बच्चे को हर्ट करने की? तुम क्या समझते हो खुद को वांग जी? तुम लग, तुम्हें लगता है कि तुम लैन वांग जी हो तो कुछ भी करोगे? वांग जी को तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि सडनली उसके साथ हुआ क्या। वो मैडम यू को बस देखे जा रहा था। तभी यू कहती है, तुम जानते हो तुम्हारी वजह से मेरे बच्चे की क्या हालत हो गई है। मेरा बच्चा ना अच्छे से खाता है ना अच्छे से बोलता है। जो मेरा बच्चा सब सब जगह इतनी शैतानी करता था, इतनी सारी बातें करता था, तुमने मेरे बच्चे को बिल्कुल चुप करा दिया है। ना मेरा बच्चा खाता है ना बोलता है। तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे हुई? क्या सोचा था तुमने? तभी वांग जी कहता है, वो क्या क्या हुआ है विंग को? मैडम यूं कहती मेरे बच्चे का नाम भी मत लो अपने मुंह से, समझे तुम? तुम्हारी वजह से मेरा बच्चा, तुम जानते हो ना, तुम्हें पता भी है? तुम्हें कैसे पता होगा? तुम्हें तो मेरे बेटे की कोई फर्क फिक्र ही नहीं है। जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा था ना, तो मुझे लगा था कि तुम मेरे बेटे को पसंद करते हो, तुम मुझसे प्यार करते हो, तुम मुझसे बहुत अच्छे से रखोगे। लेकिन मुझे अगर ये पता होता कि तुम ऐसा करोगे तो मैं सच में अपने बच्चे की शादी तुमसे कभी नहीं करती। ये सुन के तो विंग वांग जी पूरा शौक हो जाता है। तभी वांग जी चिल्ला के कहता है, आपने जबरदस्ती की थी विंग से मेरी शादी की। मैडम यू ये सुनती हैं तो वांग जी की तरफ देख के कहती हैं कि क्या? वांग जी कहता है, हाँ मैं जानता हूँ, विंग को फोर्स किया गया था मुझसे शादी करने के लिए, विंग तो कभी मुझसे शादी करना नहीं चाहता था। मैडम यू कहती हैं, क्या कहा तुमने? हाँ फोर्स किया था हमने, क्योंकि तुम्हारे अंकल ने हमसे कहा था अगर हमने विंग की शादी तुमसे नहीं की तो वो हमारे बिजनेस में हमारी हेल्प नहीं करेंगे। हमने उनसे अपने बिजनेस के लिए जो पैसा लिया था उसके बदले उन्होंने हमसे विंग का सौदा किया था। फिर मुझे तुम्हें देखकर ऐसा लगा था कि तुम मेरे बच्चे का बहुत अच्छे से ख्याल रखोगे, समझे तुम? और और तुमने क्या कहा? हमने फोर्स किया था। नहीं वांग जी, हमने फोर्स नहीं किया था। हमने उससे कहा था कि तुम वांग जी के साथ टाइम स्पेंड करो, अगर तुम वांग जी के साथ अपनी मर्जी से शादी के लिए रेडी हो जाओगे तो ही हम शादी करेंगे, समझे तुम? और तुमने क्या कहा कि विंग we, wing वांग जी कहता है हाँ विंग मुझे पसंद नहीं करता है, समझिए आप। मैडम यू वांग जी को एक और जोर से थप्पड़ खींच के लगाती हैं। वांग जी कहता है मैडम यू, सॉरी विंग वांग जी जब चिल्लाते हैं तो मैडम यू कहती हैं, बिल्कुल बंद, मुंह बंद रखो, समझे तुम? तुमने क्या कहा, विंग तुम्हें पसंद नहीं करता? इडियट, विंग तुमसे बहुत प्यार करता है, समझे तुम? जब से उसने तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना शुरू किया था ना, वो जब से ही तुम्हें पसंद करना शुरू कर दिया था। वो तुमसे बहुत प्यार करता है, समझे तुम? सिचेन और वेंचिंग वांग जी के पास आते हैं। वेंचिंग वांग जी से कहती है, हाँ वांग जी, मैडम यू सच कह रही हैं, विंग तुमसे प्यार करता था। वांग जी कहता है क्या? मैं वेंचिंग कहती है हाँ पता है, उसकी जब तो उसने उसे लग, पता चला कि तुम साउथ कोरिया चले गए हो, उसने रो रो के अपनी हालत खराब कर ली थी। पता है वो तो अच्छे से खाना भी नहीं खाता था, किसी से बात भी नहीं करता था, वो हमेशा तुम्हें याद करता था, तुम्हारे फ़ोन का वेट करता था, लेकिन तुमने एक बार भी उसे कॉल नहीं किया। तभी मैडम यू नीचे बैठ जाती हैं अपने घुटनों पे और जोर जोर से रोने लगती हैं। वो वांग जी से कहती हैं, वांग जी तुम जानते हो उसे कल नाइट से उसकी इतनी तबीयत खराब है, उसे होश भी नहीं आया, वो बेहोश है, वो उस बेहोशी में भी बस तुम्हारा नाम लिए जा रहा है। वांग जी प्लीज़ मेरे बच्चे को बचा लो, अगर मेरे बच्चे को कुछ हो गया ना तो सच में मैं तुम लेंस को नहीं छोड़ूंगी। वो कुरैन की तरफ गुस्से में देख के कहती हैं, जैन कुरैन मैं आपको बिल्कुल नहीं छोड़ूंगी, आप मुझे जानते नहीं हैं मैं क्या हूँ, समझे आप। वांग जी जब मैडम यू की ये बात सुनता है तो वो जल्दी से बाहर की तरफ भागता है। सिचेन और वेंचिंग चिल्लाते हैं वांग जी, लेकिन वांग जी तो किसी की नहीं सुनता। वांग जी की तो पूरी बॉडी जैसे बिल्कुल कोल्ड हो चुकी थी, उसकी हार्ट बीट इतनी तेज हो गई थी, उसे ऐसा लग रहा था कि जैसे अभी उसका दिल बाहर निकल के आने वाला है। उसकी बॉडी पूरी तरीके से शेक कर रही थी। वो जल्दी से कार में बैठता है और ड्राइवर से जान मेंशन जाने के लिए कहता है। जल्दी से ड्राइवर कार को मेंशन से बाहर निकालता है और जान मेंशन के लिए निकल जाता है। उधर मैडम यू को देख के सिचेन और वेंचिंग बहुत परेशान होते वो सिचेन और वेंचिंग मैडम यू से कहते हैं, मैडम यू क्या क्या हुआ है विंग को? मैडम यू पूरी बात सिचेन, लैन कुरैन और वेंचिंग को बता देते हैं, जिसे सुन के वेंचिंग भी बहुत परेशान हो जाती है। वो लोग भी वापस जियांग मेंशन जाना चाहते थे। तभी लैन कुरैन कहते हैं, रुको, मुझे लगता है वांग जी को वहाँ जाके विंग को संभालने दो, उससे बात करने दो। वांग जी के अलावा मुझे लगता है विंग को अब और कोई नहीं संभाल सकता है। मैडम यू लैन कुरैन की तरफ देखती हैं। तभी सिचेन और वेंचिंग कहते हैं, मुझे लगता है अंकल सही कह रहे हैं, हमें वांग जी को विंग के पास रखना चाहिए। अगर विंग, विंग वांग जी को याद कर रहा है तो वांग जी है जो विंग को संभाल सकता है, समझिए आप। प्लीज़ मैडम यू, ये आप यहीं रुकिए ना जब तक तभी मैडम यू और जांग फेंग मैन कुछ भी नहीं कहते। मैडम यू बहुत रोती हैं। तभी वैजिंग मैडम यू के पास आती है और उन्हें पानी का एक गिलास देती हैं और उन्हें थोड़ा शांत रख करने की कोशिश करती हैं। अब हम वांग जी को देखते हैं। वांग जी की कार जैसे ही जांग मेंशन में के यहाँ सामने पहुंचती है, वांग जी जल्दी से कार से उतरता है और इतनी तेज मेंशन के अंदर दौड़ लगाता है कि ऐसा लग रहा था कि पता नहीं क्या हुआ है। वांग जी तो इतनी तेज दौड़ रहा था, वो जल्दी से विंग के कमरे में जाता है और वहां देखता है कि डॉक्टर विंग के पास ही बैठा हुआ था। विंग विंग तो अभी भी बेहोशी में था। वांग जी जैसे ही विंग को इस तरीके से देखता है वो चिल्लाने लगता है, विंग विंग। मैं डॉक्टर कहते हैं आप कौन? वो वांग जी कहते हैं मैं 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 वांग जी विंग का हस्बैंड। डॉक्टर जब ये सुनते हैं तो कहता है वो वो सिर्फ आप ही का नाम ले रहे हैं, प्लीज़ आप आप अब इन्हें दे, देखिए, ऐसा कहता है। वांग जी विंग के पास जाके बैठ जाता है और उसका हाथ पकड़ के विंग को उठाने की बहुत कोशिश करता है। डॉक्टर कहता है मैंने इन्हें बेहोशी का फिर से इंजेक्शन दिया है क्योंकि ये बार बार आपको बहुत याद कर रहे हैं और शायद ये कुछ। वांग जी डॉक्टर की तरफ गुस्से में देखता है। डॉक्टर तो पूरी तरीके से वांग जी को देख के अपनी नजरें नीची कर लेता है। वांग जी बस विंग को देखे जा रहा था। वो विंग का हाथ पकड़ता है और कहता है वांग विंग प्लीज आके खोलो, विंग देखो देखो मैं वापस आ गया, विंग देखो तुम्हारा वांग जी वापस आ गया, विंग प्लीज आके खोलो, तुम मुझे ओल्ड मैन नहीं कहोगे, देखो तुम्हारा ओल्ड मैन तुम्हारे सामने है। वांग जी की आंखों से इतने आंसू गिर रहे थे, बहुत ज़्यादा। वांग जी डॉक्टर से कहता है डॉक्टर विंग को होश कब तक आएगा? डॉक्टर कुछ भी नहीं कह पाता। वो वांग जी से कहता है मुझे नहीं पता, मैंने वो सब कुछ कर लिया, ऊपर से कि बहुत तेज चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे बेहोशी में, इसलिए मुझे इन्हें बे, बे, बेहोश करने का इन, इंजेक्शन देना पड़ा। वांग जी कहता है क्या तुम सच में इडियट हो, एक बेहोश पर्सन को और बेहोशी का इंजेक्शन दे दिया। डॉक्टर विंग की जैसी बातें सुनता है तो वो और डर जाता है और वो कहते हैं सॉरी सर, ऐसा कहता है। विंग उसका हाथ पकड़ के डॉक्टर को रूम से बाहर कर देता है और दो रूम को बंद कर लेता है। वो विंग से कहते हैं विंग प्लीज उठो, मेरी तरफ देखो। वांग जी को अब बहुत घबराहट हो रही थी। वो तभी विंग का फोरहेड चेक करता है और देखता है विंग को तो बहुत तेज फीवर है। वांग जी वहीं एक बॉल बॉल देखता है और उसमें एक कॉटन का हैंकी था जिसे लेता है और विंग के माथे पे फिर से सिर पे हेड पे पट्टियां रखने लगता है।
थोड़ी देर भी तभी भी विंग को बिल्कुल भी होश नहीं आया था। वांग जी अब बहुत परेशान हो गया था। वांग जी विंग की तरफ देखता है और विंग से कहता है, विंग प्लीज़ आंखें खोलो। लेकिन विंग तो जैसे कोई मोमेंट नहीं थी उसकी बॉडी में। वांग जी को अब बहुत घबराहट हो रही थी। वांग जी को विंग के पास अब पाँच घंटे बीत चुके थे, लेकिन विंग अभी भी होश में नहीं आया था। वांग जी विंग की तरफ देखता है और विंग की फोरहेड पे किस करता है, उसकी आईज पे किस करता है, विंग की नोज पे किस करता है, विंग के लिप्स पे किस करता है और कहता है, विंग प्लीज़ आईज खोलो, देखो तुम्हारा ओल्ड मैन है तुम्हारे पास, अगर तुमने अभी आंखें नहीं खोली तो तुम याद रखना तुम्हारा ओल्ड मैन तुम्हारे पास से चला जाएगा और कभी तुम्हारे पास नहीं आएगा। वांग जी बहुत रोने लगता है। जैसे ही वांग जी विंग को हाथ को पकड़ के जोर से रोने लगता है, तभी वो देखता है कि विंग धीरे धीरे अपनी आंखें खोल रहा था। विंग जैसे ही वांग जी को सामने अपने सामने देखता है, वो एक पल के लिए तो शॉक्ड हो जाता है। वांग जी जैसे ही विंग को देखता है कि विंग ने आईज ओपन किया, वो विंग से कहता है, विंग तो, तो तुम ठीक हो ना? विंग वांग जी को देख रहा था, फिर वांग विंग वांग जी से कुछ नहीं कह रहा था। विंग की आंखों से बस आंसू निकल रहे थे। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट पार्ट देखेंगे कल की क्या होगा। Bye bye, take.